Welcome बच्चों, welcome to AI Ninja session number 5, जहां से हम चालू करने वाले हैं ब्लॉक coding. अभी तक हमने एआई टेक्नोलॉजीज के बारे में पढ़ा, बहुत सारी एआई टेक्नोलॉजीज देखी, बेसिक बेसिक हमने टर्म्स को समझा, न्यूरल नेटवर्क्स क्या होते हैं, एलएलएम्स क्या होते हैं, ट्रांसफार्मर क्या होते हैं। उसके बाद हमने देखा कि generative ai कैसे काम करता है। And in the last class we have seen AI को कैसे यूज किया जाता है अपने एनवायरनमेंट कंडीशंस को स्टेबल रखने के लिए, क्लाइमेट से कैसे लड़ने के लिए। प्लस हमने ये भी देखा कि एआई की मदद से कैसे अफ्रीका में लोग को अलर्ट किया जाता है आने वाली नेचुरल कैलेमिटीज के ऊपर। सो आज है हमारा एआई का, ये है हमारा session number 5। Clear? Session number 5 से हम लोग एक्चुअली स्टार्ट कर देंगे ब्लॉक coding पढ़ना। हम लोग पढ़ेंगे ब्लॉक coding. क्लियर? थोड़ा इस शब्द पे हम नजर डालेंगे coding पे, है ना। तो जब हम coding की बात करते हैं बच्चों, आइए देखते हैं coding. तो जब बात करते हैं तो पहले देखते हैं coding की किस पे जाती है। ये की जाती है किसी कंप्यूटर पे। करता कौन है coding? ह्यूमन। तो अगर आप ध्यान से देखो coding में हो क्या रहा है बच्चों, एक ह्यूमन एक कंप्यूटर से बात करने की कोशिश कर रहा है, ह्यूमन उसे कमांड दे रहा है, क्योंकि coding के जनरल मतलब यही है। coding का जनरल मतलब यही है, giving commands to a computer. Clear? अगर आप किसी कंप्यूटर को कमांड देते हैं उसे ही coding कहते हैं। सिंपल सी बात है। कमांड लेता कौन है कंप्यूटर, कमांड देता कौन है ह्यूमन, है ना। अब अगर हम एक बात देखें, यहाँ मैंने एक कंप्यूटर बना दिया, सपोज ये नॉर्मल एक डेस्कटॉप है और यहाँ पे एक ह्यूमन है। अब बात यह आ जाती है, ह्यूमन कमांड तो देगा, है ना, ह्यूमन कमांड तो देगा क्या, लेकिन कंप्यूटर उसे समझ पाता है एक्चुअली में, ये देखने की कोशिश करते हैं, है ना। अब ह्यूमन को देखें तो ह्यूमन बहुत सारी लैंग्वेजेस बोल सकता है। ह्यूमन इंग्लिश बोल सकता है, हिंदी बोल सकता है, है ना, आप जापानीज भी बोल पाता है इंसान, चाइनीज या कैंटोनीज भी बोल सकता है, मैंडरिन बोल पाता है। उसके अलावा भी बहुत सारी लैंग्वेज है, मोर देन 16 to 1700 languages, more than 2100 से ज़्यादा लैंग्वेजेस है ह्यूमन रेल्म में। But on the other hand अगर कंप्यूटर लैंग्वेजेस की बात करें, कंप्यूटर की प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस 5100 से ज़्यादा है। अब बात यह आ जाती है, सर इंसान जितनी लैंग्वेज बोलता नहीं उससे ज़्यादा तो ये समझ लेता, तो ये समझता क्या है? जब मैं उतनी लैंग्वेज बोलता नहीं हूँ तो उतनी लैंग्वेज समझ कैसे लेता है ये, है ना। और क्या ये एक्चुअली में वही समझता है जो आप इसे कहते हैं? बात तो देखिए, दो तरीके के क्वेश्चन है मेरे पास, है ना। पहला, can computer understand human language? पहला सवाल तो ये है, हम लोग को लगता है आंसर is yes, सब लोग कहते हैं यस, मगर ये आंसर गलत है। ये समझ नहीं सकता। कंप्यूटर कभी भी आपकी लैंग्वेज को नहीं समझ सकता, है ना। कंप्यूटर अपनी लैंग्वेज को समझता है, जिसे कहते हैं मशीन लैंग्वेज। Machine language. अब जब ये मशीन लैंग्वेज की बात आती है ना तो थोड़ा समझते हैं, बहुत सिंपल सी बात है। देखिए कंप्यूटर कैसे काम करता है, कैसे समझता है, इसको समझने के लिए आपको ज़्यादा दिक्कत नहीं होने वाली, बहुत छोटी सी चीज़ है। आइए चलते हैं। हाँ समझिए, मैं एक ग्रिड बना रहा हूँ, है ना। मैंने ग्रिड बनाया बच्चों, बहुत छोटा सा मैंने क्या किया, ग्रिड बना लिया, है ना। अब आप एक अज्यूम करिए, इसमें जो हर एक डिब्बा है, हर एक डिब्बा क्या है, एक लाइट बल्ब है, है ना। ये क्या है, एक लाइट बल्ब है। क्योंकि ये लाइट बल्ब है तो इसके दो स्टेट्स हो सकते हैं, मतलब ये दो तरीके से एग्जिस्ट कर सकता है। पहला क्या है, लाइट ऑन है, है ना। दूसरा स्टेट क्या हो सकता है, लाइट ऑफ है, है ना। अब थोड़ा इसे देखते हैं, इस पे कितने भी सारे बल्ब हो सकते हैं। मेरे को क्या करना है, मेरे को एक अल्फाबेट एच लिखना है, ग्लोइंग अल्फाबेट एच। तो मैं क्या करता हूं, मैं करता हूं सपोज, हाँ, मैं इस वाले बॉक्स को कलर कर देता हूं। जो ग्रीन कलर है मतलब वो ग्लो कर रहा है। तो अगर आप देखोगे तो ये ग्रीन कलर से एक वर्ड निकल के, एक अल्फाबेट निकल के आ रहा है, the alphabet H, है ना, अल्फाबेट एच। क्लियर। मैंने इस अल्फाबेट एच को लिखने के लिए क्या किया, ये जो सारे रिस्पेक्टिव बल्ब्स थे इन्हें मैंने ऑन कर दिया, बाकी सबको मैंने ऑफ रखा। अगर मैं ले लूं पहली रो को, मैं रो वाइज चलता हूं, बहुत सिंपल से बहुत मजेदार चीज है।
रो 0 है, ये रो 1 है, इसको 1 ले लेते हैं, 0 के लिए में। 1 second, first row, second row, third row, fourth row, है ना। ये first column, second column, third column, fourth column, fifth column, sixth column, seventh, eighth and ninth. तो रोज और कॉलम्स में पूरे इन स्ट्रक्चर को मैंने वो कर दिया। अगर मैं देखूं पहले रो का मैं केस लिख रहा हूं, इस वाली रो को मैं लिख रहा हूं, इस रो में क्या हो रहा है, रो 1, पहला बल्ब ऑफ, दूसरा बल्ब ऑफ, तीसरा ऑफ, ये ऑफ, ये ऑफ, ये ऑफ, फिर ऑन, फिर ऑफ, फिर यहां फिर से ऑफ है, फिर ऑन, फिर ऑफ है दो बार, है ना। तो मैं ऑन ऑफ ऑन ऑफ करके मैं इन बल्ब्स को ऑन ऑफ करके पहली लाइन में एच का ऊपर वाला हिस्सा बना सकता हूं। अब एक चीज करते हैं, मैं कहता हूं ऑन जो है वो नंबर 1 को रिप्रेजेंट करता है, ऑफ जो है वो नंबर 0 को रिप्रेजेंट करता है। सिंपल सी बात है, ऑन का मतलब नंबर 1, ऑफ का मतलब नंबर 0। तो ये क्या हो गया, 0 0 0 1 0 0 1 and then 0 0। तो आप क्या देखोगे, ये जो आपका मैसेज था ऑन ऑफ का सीक्वेंस, जब इसे आपने 0 एंड 1 में कन्वर्ट कर दिया तो ये एक तरीके का कोड बन गया, इसे कहते हैं बाइनरी कोड, है ना। अब देखोगे कंप्यूटर इसी तरीके से एक्चुअली में चीजें समझता है। कंप्यूटर को क्यों समझ आता है 0 एंड 1 की लैंग्वेज? क्योंकि जब इनिशियली कंप्यूटर को बनाया गया था बच्चों, कंप्यूटर का एक ही काम था कि वो लार्ज स्केल मैथमेटिकल ऑपरेशंस को बहुत ईजिली कर पाए, है ना। एंड उसको करने के लिए जो बेसिक लॉजिक था वो इसी कॉन्सेप्ट पे इस्तेमाल होता है, स्विच ऑन स्विच ऑफ, है ना। इसलिए जो कंप्यूटर की लैंग्वेज है जिसे आप कहते हैं बाइनरी कोड, बाइनरी कोड वो जीरोस और वन से मिलती है। क्लियर? यही चीजें होती है। बाइनरी मतलब दो अंक, ओके, बाई मतलब दो, नरी मतलब नंबर, दो नंबर। कौन से नंबर होते हैं कंप्यूटर की लैंग्वेज में? 0 और 1। क्लियर? तो ये कंप्यूटर का सिस्टम है कि आप जो भी चीज उसे बताएंगे that will be convert to binary language, है ना। अब ये होता कैसे है देखिए, शुरुआत करते हैं हम यहां से। ये कंप्यूटर है, है ना, ये कंप्यूटर है। अब इसको कमांड मिलेगी, क्लियर?
ह्यूमन। ह्यूमन किसी भी लैंग्वेज का इस्तेमाल करके कुछ भी लिख सकता है। फॉर एन एग्जाम्पल, ह्यूमन ने अपनी इंग्लिश लैंग्वेज का इस्तेमाल करके कोई कमांड दी, आप कोई भी कमांड दे सकते हैं। आपने command they the that open a image and anything, है ना। तो ह्यूमन ने कमांड दी, इधर कमांड गई इस डब्बे में, है ना, कमांड गई इस डब्बे में। इस डब्बे को कहते हैं कंपाइलर या इंटरप्रेटर। इंटरप्रेटर दोनों का सेम ही काम है, है ना। अब ये चीज क्या करेगा, ये it will work as a translator और आपकी ह्यूमन लैंग्वेज को बाइनरी कोड में कन्वर्ट कर देगा। It will work as a translator and क्या करेगा, आपकी ह्यूमन लैंग्वेज को मशीन लैंग्वेज में कन्वर्ट कर देगा। Human language to machine language. Okay, machine language का मतलब हो गया बाइनरी। मैं लिख देता हूं यहां पे 0, 1। ओहो, क्या हो गया ये, हाँ क्लियर, ओके। अब यहां से कमांड गई इंटरप्रेटर और कंपाइलर के पास, उसने इसे कन्वर्ट कर दिया sequence of zeros and ones ऐसे करके, है ना। एंड then ये मशीन ने उसे पढ़ा, उसके हिसाब से एक्ट किया, एंड then आपका पूरा प्रोसेस कंप्लीट हो गया। Simple as that, okay. इसी हिसाब से मशीन काम करती है। अब बच्चे देखो, ये तो बहुत सिंपल सी चीज है कि कंपाइलर और इंटरप्रेटर एक ऐसी डिवाइस होती है that works between a human and a computer to actually translate things, human to machine language. ये हो गया, है ना, कमांड हम दे रहे हैं। अब बात आ जाती है coding की। coding का हमने लिखा था, coding is way of giving command, clear, to whom, to the computer, okay. अब जब बेटा हम लोग कमांड देते हैं ना, तो देखते हैं, मैं आपके सामने एक सिनेरियो रखता हूं, मैं आपके सामने दो रेसिपीज लिखता हूं पिज्जा बनाने की, रेसिपी नंबर 1, रेसिपी नंबर 2। बहुत सिंपल से मैं लिखूंगा, 4 स्टेप्स होंगे दोनों रेसिपीज में, यहाँ भी 4 स्टेप्स हैं, यहाँ भी 4 स्टेप्स हैं, है ना। पहला क्या हो गया, मेक डो, आपने आटा बना लिया उसका मेक डो, फिर आपने उससे क्रस्ट बना लिया, and then apply कर दी टॉपिंग्स, बेक कर दिया। सिंपल सी बात है। यहाँ पे रेसिपी नंबर 2 में क्या लिखा है, बेक कर दो, अप्लाई कर दो toppings, make crust, make dough and make crust, है ना। तो अगर आप देखोगे, बोलोगे कि generally sir recipe number 1 correct है, रेसिपी नंबर 2 इनकरेक्ट है। अगर आप देखेंगे recipe number 1 and recipe number 2 both contains 4 steps and although the steps are actually same, the arrangement of the step is actually different. Okay, due to the difference in arrangement you are saying that recipe number 1 is correct and recipe number 2 is incorrect. The same thing happens. So you know that this recipe is actually a collection of commands. Okay, you will follow this command to actually make a pizza. But when you see that there is a, you can say, incorrect order or the commands are actually placed in a wrong order, you will say that recipe number 2 is incorrect. So आपने यहाँ क्या देखा, जो कमांड्स देखते हो ना, कमांड्स, इनका ऑर्डर या इनका अरेंजमेंट प्रॉपर होना चाहिए, should be arranged properly, है ना, should be arranged properly, simple as that. अब ये सारी बात आ गई तो सर अब हम ब्लॉक coding क्यों सीखें? देखो, अगर आप ऐसी स्टेज में हो, आप टेक्स्ट बेस्ड प्रोग्रामिंग तो जानते नहीं, बहुत टाइम लग जाएगा, लेकिन आप ये भी बनाना चाहते हो, कुछ कूल गेम्स बनाना चाहते हो, एनिमेशन बनाना चाहते हो, तो ब्लॉक बेस्ड coding आपको क्या कहती है, pay attention to arrangement. Block based coding कहते हैं मैं सब दे दूंगा आपको, आप इसके अरेंजमेंट को करके चीजें बना सकते हैं। Pay attention to arrangement, clear of commands, यही हम ब्लॉक बेस्ड coding में सीखते हैं। ओके, जब ये हो गया तो हमें पता लग गया, अब हमारे पास एक चीज मिल गई कि हाँ हम एफिशिएंट नहीं है, हमें नहीं आता कमांड लिखना, हम क्या कर सकते हैं, उस कमांड को अरेंज कर सकते हैं। यही हमको ब्लॉक बेस्ड coding से सीखना होता है। अब बात कर लेते हैं थोड़ी सी स्क्रैच की। स्क्रैच की तरफ ही चलते बेटा। ओके, स्क्रैच की तरफ मैं आ गया हूं। अब देखना, ये स्क्रैच का वेबसाइट है। मैंने एक छोटा सा प्रोजेक्ट बनाया था, पहले से हम देखते हैं। मैंने एक जंगल का सीन एनिमेट करने की कोशिश की थी, इसे मैं जूम करता हूं and then we will click on this button. तो आप देखेंगे एक लायन है, एक बेयर है चल रहा है ऊपर, हॉर्नबिल उड़ रहा है, एक आउल है जो आपकी तरफ देख रहा है, एक बीटल है जो कि पेड़ पे चढ़ रहा है। So there is a lot of thing that is going है। ओके, क्या हो रहा है, कितने एलिमेंट है? एक ये है शेर है, ये है एलिमेंट नंबर 1, 2, 3, 4, पांच तरीके के इस जंगल में आपको क्रीचर्स दिख रहे हैं एंड वो क्रीचर्स अपना काम कर रहे हैं, सिंपल एज that. अब चलते हैं स्क्रैच के प्लेटफॉर्म की तरफ एंड उसे एक्सप्लोर करने की कोशिश करें। ओके, अब देखो जब आप स्क्रैच पे आते हो ना, जब मैं यहाँ पे एक स्क्रैच को ओपन करता हूँ, सिंपल एज that, यहाँ पे आ जाना, स्क्रैच को सर्च कर लेना आप एंड पहले लिंक पे क्लिक कर देना। पहले लिंक पे क्लिक करोगे then click on this create button and आपको एक ऐसा पेज दिखेगा। आपको अकाउंट बनाने की इस पर जरूरत नहीं है अगर आप स्क्रैच को अभी सीख रहे हो। अगर आप फ्यूचर में ऐसे प्रोजेक्ट्स बनाते हो जो कि लार्ज स्केल है ना, और आप चाहते हो उसे सेव करके मल्टीपल डेज पे उस पर काम करके कंप्लीट करो, then account बना लेना, है ना। यहाँ आ जाते हैं तो थोड़ा सा देखते हैं। इस एरिया को बेटा कहते हैं स्टेज, स्टेज है ना। ये जो कैरेक्टर है, जो यहाँ कैट है, इसके तरीके से आप मल्टीपल कैरेक्टर्स ले सकते हैं इस प्लेटफॉर्म में। इसे कहते हैं स्प्राइट, है ना। और मैं थोड़ा सा बीच की तरफ आना चाहता हूं, ये एरिया कहते हैं स्क्रिप्ट एरिया। क्यों सर स्क्रिप्ट क्यों कहते हैं, ये क्यों कह रहे हो आप? देखो ये जो कैट है ना, ये आपके दिए गए कमांड्स पे चलेगी, है ना। और आप कमांड्स कहाँ अरेंज करोगे, देखो मैंने बताया ना, आप अभी अरेंजमेंट पे ध्यान दोगे, you will work on arrangement rather than actually writing code by yourself. So this is a place where you will arrange the commands. Okay, on the left hand side you will find all those commands. Okay, इसे कहते हैं ब्लॉक पैलेट। क्लियर? अब देखना ऊपर की तरफ थोड़ा चलते हैं, ये area costume and sounds. Sounds ले सकते हो अगर आपको कोई चाहिए पर्टिकुलर साउंड अपने प्रोजेक्ट में, you can use it. And costume, costume में क्या होता है, ये एक फोटो है, है ना, ये एक फोटो है, इसी की कोई और फोटो। देखो मैं क्लिक करता हूँ कॉस्ट्यूम में फॉर एन सेकंड, मैं देखते हैं कॉस्ट्यूम पे मैं गया तो आप देखोगे ये जो कैट है, ये जो कैट है इसकी दो तरीके की इमेजेस है, एक ये है ना। देखो अगर मैं इन दोनों को जल्दी जल्दी, ओ मैंने डिलीट कर दी गलती से, तो दो इमेजेस थी, सिंपल एज that. आप उनमें से कोई भी यूज कर सकते हो। कैट को सिलेक्ट किया, उसका कॉस्ट्यूम चेंज किया। यहां चले जाता हूं मैं थोड़ा नीचे, 1 सेकंड। हाँ, तो इस एरिया को कहते हैं स्प्राइट इन्फो एरिया। थोड़ा इस एरिया पे ध्यान देने की बात है बेटा, ये थोड़ा समझ में आ जाएगा तो बहुत मजा आने वाला है। यहां देखो जो भी कैरेक्टर ऊपर रहेगा उसका एक छोटा इमेज रहेगा यहाँ पे। ओके, एक्स है, वाई है। अभी सर एक्स और वाई क्या है, देखो इसको ऐसे बांट दो। ओके, एक आप बोल दो हॉरिजॉन्टल लाइन है, एक है वर्टिकल लाइन।
हॉरिजॉन्टल है एक वर्टिकल है, सिंपल एज that. और हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल है तो इसे एक्स और वाई से कहते हैं। एक्स का मतलब हॉरिजॉन्टल, वाई का मतलब वर्टिकल। अगर आप लेफ्ट हैंड साइड जाना चाहोगे, लेफ्ट हैंड साइड क्या होगा बच्चों, ये जो वैल्यू है एक्स की ये होती है नेगेटिव, है ना। अगर राइट हैंड साइड जाना चाहोगे एक्स की वैल्यू होती है पॉजिटिव, ऊपर जाओगे वाई की वैल्यू होती है पॉजिटिव और नीचे जाओगे वाई की वैल्यू होती है नेगेटिव, है ना। क्लियर है? ऊपर जाने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, वाई को चेंज करना पड़ेगा, है ना। सो ये कैरेक्टर कहाँ पे इस स्क्रीन पे आपको इससे पता लगता है, हॉरिजॉन्टल प्लेस पे कितने पे, वर्टिकल प्लेस पे कितने पे, सिंपल सी बात है। ये चीज हो गई स्टेज के बारे में, है ना। आप इस कैरेक्टर का साइज कर सकते हो, डायरेक्शन, डायरेक्शन से आप क्या कर सकते हो, किस तरफ देख रहा है, देखो डायरेक्शन में घुमाता चला गया, है ना। तो आप इसे चेंज कर सकते हो। क्लियर है? सिंपल सी बात है। अभी सारी चीजें हो गई तो हम एक काम करेंगे, today we will actually look at basic animation, basic animation, है ना। जो मैंने आपको फर्स्ट दिखाया था हम उसी को बनाने की कोशिश करेंगे एंड then उसको देखेंगे वो कैसे बनाया जाता है। क्लियर? अब यहाँ पे दो बटन्स आपको बेटा दिख रहे होंगे, इस बटन से आप ले सकते हैं स्प्राइट, स्प्राइट सिलेक्शन बटन, है ना। इस बटन से आप ले सकते हैं बैकग्राउंड या बैकड्रॉप जिसे कहते हैं, बैकग्राउंड स्लैश बैकड्रॉप। क्लियर? ये दो चीजें आपको मिल गई। अब देखते हैं, अगर आपको कोई भी कैरेक्टर अपने स्टेज से हटाना है, इस डस्टबिन आइकन पे क्लिक करिएगा and then it will be gone. Okay, सब कुछ एम्प्टी है मेरे पास। पहले मैं एक लेके आता हूँ सुंदर सा बैकग्राउंड, क्लिक कर दिया बैकग्राउंड वाले इस पे, और यहाँ पे सर्च वाले इस पे क्लिक करके आउटडोर पे मैं चला गया। बहुत तरीके के बैकग्राउंड्स हैं, यहाँ पे क्लासीफाई कर रखे हैं, you can select any one of them, है ना। यहाँ पे मैं आया और यहाँ पे मैंने जंगल ले लिया। क्लियर है? मेरे को एक सुंदर बैकग्राउंड मिल गया। अब इस जंगल के लिए एनिमल्स लेके आता हूँ मैं। कैसे लाऊंगा? यहाँ पे चूज अ स्प्राइट वाले पे क्लिक करूंगा, सर्च वाले इस पे क्लिक कर दूंगा, है ना। उसके बाद मैं चला गया एनिमल्स में। ओके, दो तरीके के हैं, तो मैं एक चाहता हूँ भालू को मूव करते हुए, तो बियर वॉकिंग वाला एक ले आऊंगा। अब इसका साइज क्योंकि बहुत बड़ा है तो यहाँ क्या करूंगा, साइज पे यहाँ पे क्लिक करूंगा एंड साइज को थोड़ा कम कर दूंगा। सपोज इसे कर देता हूँ 30 कर देता हूँ मैं, 130 तो बड़ा हो जाएगा, 30, है ना। अब जैसे बेटा मैंने इसे 30 किया, आप देखना ये छोटा हो गया एंड आप इसको कहीं भी प्लेस कर सकते हैं, है ना। तो लग रहा है कि उस तरफ से जंगल के उस तरफ से एक्चुअली मूव करता हुआ आ रहा है। इसी तरीके से फिर से इस पर क्लिक किया सर्च वाले पे, we went to animals and then we can select any other animal.
कैट है, लॉयन है ना, लॉयन है। अब एक बात याद देखना, जो आपके स्क्रीन के जितना पास रहेगा वो एनिमल उतना ही बड़ा दिखना चाहिए, जो जितना दूर रहेगा उसको उतना ही छोटा दिखना। क्यों? क्योंकि इससे एक इल्यूजन क्रिएट होता है कि that we are actually looking at something 3D। जितना दूर है उतना छोटा, तो डेप्थ परसेप्शन आपको देता है, थोड़ी डेप्थ क्रिएट करने के लिए आपको हेल्प करता है। ओके, अब ये हो गया। अब इसको अगर मैं और छोटा कर दूं भालू को, देखना यहाँ पे मैंने बियर को सेलेक्ट किया, देखो जब भी मैं किसी स्प्राइट को यहाँ से सेलेक्ट करता हूँ ना तो देखना उसकी चारों तरफ एक पर्पल स्क्वायर आता है, वो मैंने डिलीट कर दिया गलती से, मैं ले आता हूँ। आपके लिए ये लैपटॉप पे बहुत ईजिली चलेगा, कोई ऐसी बात है नहीं। हाँ, ये फिर से आ गया मेरा भालू, और इसे मैं और छोटा कर देता हूँ तो इससे क्या होगा, मेरे को और दूर रखने में उसे हेल्प मिलेगी। इसका कर देता हूँ साइज कर देता हूँ 25, है ना, और छोटा कर दिया मैंने इसको, और दूर कर सकता हूँ। अगर जैसे मेरे को यहाँ कहीं रखना है तो और छोटा कर देता हूँ इसका साइज, सपोज मैं कर देता हूँ 20, क्लियर, तो और छोटा। अब आप क्या कर सकते हो, मल्टीपल साइज के आप बेयर रख सकते हो और किसी को बड़ा किसी को छोटा दिखा के आप एक फैमिली वाला इल्यूजन भी क्रिएट कर सकते हो कि एक बेयर की फैमिली है, है ना। तो देखो ये जब आप स्क्रैच से एनिमेशन बनाने की कोशिश करते हो ना, तो you have to manipulate 2 और 3 things and majority of them will be the size. Size we will manipulate in order to create a depth perception, simple as that, कि आपके प्रोजेक्ट में डेप्थ है। अब उसके बाद क्या करते हैं, यहां से मैं ले आता हूं लॉयन को, फिर से सर्च वाले पे मैंने क्लिक किया बेटा, मैं गया एनिमल्स पे and let's go to lion, ऊपर चला गया मेरे ख्याल से, ये यहाँ पर है कीबोर्ड। अब जैसे मेरे को ढूंढने में दिक्कत आ रही है, मैं यहाँ सर्च पे गया और मैंने लिखा लॉयन, है ना, तो सर्च से भी आप कर सकते हो। लॉयन को आगे रख दो, क्लियर, तो ये लग रहा है ये पास में है। अब क्योंकि पेड़ की डाल पे आप कुछ भी बैठा सकते हो, तो इसके लिए चलते हैं फिर से सर्च पे दबाते हैं। अब यहाँ पे अगर आप देखें एनिमल्स में आए, यहाँ पे कोई ले लेते हैं एनिमल जो कि एक बर्ड हो, ग्रिफिन नहीं, आउल को ले लेते हैं, है ना। इस आउल का अब साइज कितना बड़ा है, बैठाना यहाँ पे है तो साइज करना होगा छोटा, साइज कर देता हूं 20, है ना। अब छोटा सा आउल हो गया, इसको ले गया मैं और यहाँ पे बैठा दिया। अब देखो लग रहा है उस डाल पे बैठा हुआ है, क्लियर। तीन एलिमेंट्स हो गए, मैं इन तीन एलिमेंट्स के साथ ही चलता हूं, है ना। अब देखो, हाँ, अब मेरी बात यहां ध्यान से देखना। अगर मैं इस प्रोजेक्ट पे जाऊं, मैंने ऑलरेडी बना के रखा है, तो सब कुछ तभी चालू होता है जब मैं फ्लैग बटन क्लिक करता हूं, है ना। तो things will start working. Okay, when the things will start working? After pressing the flag button. Flag button को आप दबाएंगे और आपके थिंग्स, आपके कैरेक्टर्स चलने लगेंगे, सिंपल एज that. Okay, अब यहाँ पे आप क्या करना है, तो अगर आप यहाँ पे देखोगे बेटा एक और चीज है, अगर आप अपने लेफ्ट हैंड साइड इनको देखना, my blocks, variables, operator, sensing, control, sound, ये ब्लॉक्स के क्लासिफिकेशन है। अगर कोई आपको इंस्ट्रक्शन किसी कैरेक्टर को चलाने में मदद कर रही है या स्टेज पे कहीं भी जाने में मदद कर रही है, उसे मोशन में लाएंगे, है ना। अगर आप किसी बटन को दबा रहे हो, हो सकता है कि आप दबा रहे हो ये फ्लैग बटन, या आप अपने कीबोर्ड को कोई बटन दबा के कुछ कंट्रोल करना चाहते हो, उसे इवेंट्स कहते हैं, है ना। अगर आप किसी चीज को कंट्रोल करना चाहते हो, कितनी देर तक वो दिखेगा, कितनी बार वो कोई चीज रिपीट करेगा, तो आपको कंट्रोल में जाना है। सिंपल सी बात है। ये तीन चीज आपको हमेशा याद रखनी है। मैं गया इवेंट्स में, मैंने ले लिया पहला when flag is clicked. Okay, ये किसके लिए लिया मैंने? आउल के लिए लिया। देखो आउल सेलेक्टेड इधर, और यहाँ पे देखना छोटा सा एक आउल भी बन के आएगा। इसका मतलब है ये जो पेज है जहां आप कमांड दे रहे हो, ये कौन फॉलो करेगा? ये आउल फॉलो करेगा, सिंपल एज that, है ना। उसी तरीके से मैंने जब बोला कि आउल जैसे ही मैं फ्लैग बटन क्लिक करूंगा, आप क्या करोगे? आप कुछ करोगे। अब आप क्या करोगे, कॉस्ट्यूम में गए, पहले तो मैं चेक करता हूं इसके पास कौन सा कॉस्ट्यूम है, ये है ना। देखो अगर मैं पहले और दूसरे में चेंज करूं तो ऐसा लगता है आउल उधर उधर देख रहा है, रोड के आगे देख रहा है, रोड के पीछे, रास्ते के आगे पीछे देख रहा है। तो मैं देखना, एक और चीज आ जाती है एनिमेशन का बेसिक सिद्धांत। अगर स्टोरीज बनाना है तो आप एनिमेट कर रहे हैं, है ना। अब एनिमेशन का बेसिक सिद्धांत ये कहता है बच्चों कि अगर आपको कई चीज मूव करती हुई दिख रही है तो उसकी कई सारी इमेजेस दिखेंगी सेम तरीके की, जिनमें थोड़ा थोड़ा चेंजेस होगा और थोड़ा थोड़ा चेंजेस के बाद वो छोटे छोटे अंतराल में आपको दिखेंगी, है ना। तो हम क्या करेंगे, हमें चाहिए होगा लुक्स में गए, लुक्स में गया मैं, और आपको यहाँ दिखेगा स्विच कॉस्ट्यूम, इसको पकड़ के ले आओ यहाँ, एक और ले आओ। क्यों? क्योंकि कॉस्ट्यूम ए और बी में चेंज करना है। कॉस्ट्यूम ए कर दिया इसे, अब बी कर दिया, है ना। अब देखना, अब इन्हें मैं करूंगा तो क्या होगा, ये उधर मुड़ गया सीधा, आपको ये मुड़ता हुआ नहीं दिख रहा, पीछे एकदम से मुड़ गया। तो आपको क्या दिखा कि यार ये तो सर एनिमेशन बना ही नहीं है, तो सडन से पिक्चर ही चेंज हो गई। क्यों? क्योंकि इमेजेस जब चेंज हुई तो वो इतनी जल्दी हुई कि आपके आंख को और आपके दिमाग को वो सेंस करने का मतलब ही नहीं मिला, टाइम ही नहीं मिला कि कुछ चेंज हो रहा है, है ना। तो इसके लिए मेरे को चाहिए थोड़ा सा इंतजार इनके बीच में। मैं गया कंट्रोल में, यहाँ से वेट ले लिया, मैंने 1 सेकंड का टाइम दिया। अब देखना, है ना। देखना, इधर देख रहा आउल, फिर पीछे देखा। अब ये एनिमेशन टाइप हो गया, क्लियर। अब एक डाल पे बैठे हुए लगातार कई बार देख सकता है, आगे और पीछे, आगे और पीछे लगातार देख सकता है। अब मैं कंट्रोल में गया और मैंने कहा ये 10 बार आउल तुम रिपीट करोगे, इसको लिया यहां लगा दिया, है ना। अब देखना है क्या होगा, देख रहा है फिर उधर देख रहा है, क्लियर। अब देखो उधर देख रहा है फिर इधर मुड़ जा रहा है, क्यों? क्योंकि उसने इस कॉस्ट्यूम से इसमें तो वेट किया चेंज करके, लेकिन उसके बाद इसने फिर इंतजार नहीं किया। एक वेट यहां भी लगा दो आप, and then it will work really nice, ठीक है। देखो ये इधर देखा, उधर देखा, इधर देखा, उधर देखा, सिंपल एज that. तो चीजें कैसे काम कर रही हैं, स्क्रैच में एनिमेट कराना है, कॉस्ट्यूम चेंज करो, कॉस्ट्यूम चेंज, उसके तुरंत बाद आप लगा दो वेट ब्लॉक, है ना, wait, and then again next costume, clear. ऐसे भी कर सकते हो आप, ओके। और अगर आप चीज देखो, मैं कॉस्ट्यूम में गया और मैंने कॉस्ट्यूम सी को डिलीट कर दिया, ओके। एक तो ये इस तरीके से मैं कर सकता हूं, है ना, मैं इस तरीके से कर सकता हूं। इसको मैं यहां रख देता हूं, ये बेसिक चीज है, है ना। और मैं इसको और सिंपल में कैसे कर सकता हूं, मैं वही लूंगा, मैंने एक रिपीट ब्लॉक ले लिया, मैं लुक्स में गया, मैंने ले लिया नेक्स्ट कॉस्ट्यूम का एक ब्लॉक होता है, इसे लिया और यहाँ रख दिया, है ना। अब यहाँ देखोगे शुरुआत होने से पहले यहाँ पे भी एक वेट ब्लॉक है, इसे घूम के ऐसे देखो, जब ये रिपीट होगा ना तो ये वाला ब्लॉक, अब देखो यहाँ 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 से मैं आया, फिर चक्कर मार के मैं इधर से गया, तो यहाँ एक आपको एक वेट ब्लॉक जैसा फील होगा, क्लियर। तो शुरुआत और एंड में वेट ब्लॉक जैसा एक मूवमेंट है, वहां पे मैंने एक वेट ब्लॉक पहले लगा दिया इसके और इसके बाद लगा दिया, यहाँ कनेक्ट कर दिया। अब इसको चला के देखता हूं, चलो ओके, वही मोशन होगा अगेन, लेकिन इसमें क्या हुआ, इसमें आपको एक कॉस्ट्यूम को डिलीट कराना पड़ा, बात यह है, है ना। इसको अब यहां से आप हटा सकते हो एक इस तरीके का, मैं इनको यहां रहने देता हूं, क्लियर, मैं इनको यहां रहने देता हूं, यहां भी एक रिपीट लगा देता हूं, बस यही है, ये दोनों सेम चीज है। आपको अगर इसको जोड़ दोगे फ्लैग के साथ तो वैसे भी काम करेगा और इस नेक्स्ट कॉस्ट्यूम वाले से भी करेगा, सिंपल सी बात है, क्लियर। अब आप आ गए लॉयन पे, ओके। अब लॉयन के कॉस्ट्यूम्स को पहले चेक करना है, कॉस्ट्यूम्स कौन कौन सी है, बी है, सी है, A B C, A B C। तो ए बी सी में जब ये चेंज हो रहे हैं तभी अपीयर हो रहा है कि लॉयन ऐसे पंजे बढ़ा रहा है। तो हमें क्या करना है, let's change it to A then B then C। हम गए कोड में, हमने क्या किया, पहले कब होगा काम, जब हम फ्लैग पे क्लिक करेंगे, when flag is clicked. उसके बाद हमें क्या चाहिए, हमें चाहिए कॉस्ट्यूम, चेंज कॉस्ट्यूम, क्लियर।
या तो आप चेंज कॉस्ट्यूम से करो या तो फिर आप नेक्स्ट वाले से करो, हम दोनों तरीके से करेंगे, ठीक है। इनिशियल क्लास है, we will focus upon both of the things, okay. ये हुआ वेट then costume लगेगा। इसको फिर यहां पे डबल क्लिक करोगे, देखो डुप्लीकेट आ गया, लगा दिया, है ना। इसको एक बार और कर लेता हूं तो मेरे को तीनों मिल जाएंगे। हाँ, तीन कॉस्ट्यूम्स है, शुरुआत और एंड में क्या होना चाहिए, एक वेट ब्लॉक होना चाहिए, ओके। तो यहाँ पे क्लिक किया, कॉस्ट्यूम ए कर दो, यहाँ पे क्लिक करो, कॉस्ट्यूम बी कर दो, एंड then costume सी कर दो। अब बात ऐसी है, अगर आपको कोई इमेज देखनी है ना, तो एनिमेशन आपकी आंख उसी चीज को कैप्चर कर पाती है। अगर दो इमेजेस के बीच में 0.24 सेकंड्स का, तो आप कह सकते हो, मतलब एक सेकंड में 24 पिक्स आपको दिखाई जाए तो आपको एज अ मोशन दिखने लगता है, है ना। तो आप यहाँ कर सकते हो, यहाँ पे आप 1 सेकंड से कोई लेस वैल्यू दे सकते हो, यहाँ पे क्लिक करना, यहाँ पे 0.3 कर देना, 0.3 0.3 0.3, क्लियर। सो ये चीज है। अब इसको लगातार कर सकते हो या आप इसको फॉर एवर डाल दो, वहां आपने रिपीट लगाते हैं, फॉर एवर डाल दो, है ना, क्योंकि लॉयन लगातार मूव करेगा। अब इसे चलाओ, देखो तो लॉयन का ये मोशन आ गया, मतलब पैर का उसका एनिमेशन आ गया। अब उसे क्या कराना है, it has to move to this direction, okay, left to right. अब यहां पे आप देखोगे बेटा, मोशन में जाओगे तो पहला ब्लॉक होता है मूव 10 स्टेप्स। अगर आप इसे यहाँ लास्ट में जोड़ दो तो देखो क्या होता है, देखो वो धीरे धीरे कर रहा है, लेकिन वो पहले स्टेप जैसा एनिमेशन कर ले रहा है, फिर वो मूव कर रहा है। तो इसके लिए आप क्या करना, आप यहाँ पे जाना इवेंट्स में एंड ये आप ले लेना when flag is clicked, इसके साथ इसे अगेन जोड़ देना, है ना। एंड यहां से कंट्रोल से आप रिपीट ले लेना। सर रिपीट क्यों, सर रिपीट क्यों, फॉरएवर क्यों नहीं? अगर फॉरएवर लाओगे ना तो ये चलते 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 यहां से बाहर चला जाएगा, आपको सिर्फ इसकी पूंछ दिखेगी, that's why. देखो क्लियर, रिपीट कर दिया इसने 10 टाइम। यहां भी वेट कराते हैं, थोड़ा चले वेट करे तभी अब चलेगा ये, देखो हाँ अब चल रहा है, है ना। अभी चल तो रहा है, लेकिन अब क्या हुआ, अब हर बार मैं देखो अब इसे चला के इसे स्टॉप करने देते हैं, जहां पे ये स्टॉप हो जाएगा। हाँ अब ये यहीं पे खड़ा हो गया, अब नेक्स्ट टाइम ये यहीं से चलना चालू करेगा, है ना। बट मैं क्या चाहता हूं, मेरा शेर हमेशा इस कोने से चालू करे। तो आपको किसकी जरूरत है, आपको जरूरत है एक गो टू ब्लॉक की, मतलब एक इनिशियल पॉइंट सेट करने की जरूरत है मेरे को अपने इस प्रोजेक्ट में, सो that हर बार ये एनिमेशन सेम जगह से ही चलता हुआ मेरे को दिखे। क्लियर। इसके लिए मैं क्या कर सकता हूं, मैं जाऊंगा मोशन पे और यहां पे आपको एक ब्लॉक दिखेगा गो टू। क्लियर। अगर मैं देखूं शेयर कहाँ है, 194 और -138, तो यही चाहिए। तो जैसे ही मैं फ्लैग पे क्लिक करूं, थोड़ा इसको समझते हैं, फ्लैग को क्लिक किया, बटन प्रेस किया, है ना। Lion went to initial point, lion initial point पे आ गया, clear. This changing costume, okay, किस लिए आपने कॉस्ट्यूम चेंज किया? To create illusion of walking, clear, illusion of walking, and then this actually making lion move, है ना। तो ये वाले जो ब्लॉक्स है वो इल्यूजन क्रिएट कर रहे हैं, ये वाले जो ब्लॉक्स हैं वो एक्चुअली मुझे मूव करा रहे हैं। ये चीज हो गई। अब इसी तरीके से सेम चीज आपको करनी पड़ेगी इस बेयर में, क्लियर। अब क्योंकि लॉयन में कॉस्ट्यूम 1 कॉस्ट्यूम 2 ऐसे रिपीट करके कर दिया, अब पहले मैं इसकी कॉस्ट्यूम चेक करता हूँ। बेयर की कॉस्ट्यूम क्या है, बी सी, ये ओके, 5 कॉस्ट्यूम है, 8 कॉस्ट्यूम है, मतलब बहुत अच्छी अच्छी कॉस्ट्यूम है जिनको चेंज करा जाएगा, है ना। तो मैं क्या किया, पहले इवेंट मैंने click this button, okay, then control, control में मैं जाऊंगा, वेट ले लूंगा और लुक्स में जाके मैं ले लूंगा नेक्स्ट कॉस्ट्यूम। फिर मैं कंट्रोल पे गया, फिर मैंने ले लिया वेट, यहां इसको कर देता हूं 0.2 0.2, है ना, और इसको फॉरएवर में डालता हूं ताकि ये भी लगातार रिपीट हो। अब देखना बहुत स्मूथ मोशन दिखेगा आपको भालू का, क्लियर। भालू का मोशन बहुत ज्यादा स्मूथ है क्योंकि भालू के पास बहुत ज्यादा कॉस्ट्यूम है। अगर किसी इमेज या किसी कैरेक्टर के पास बहुत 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 ज्यादा कॉस्ट्यूम्स है, वो उतना ही ज्यादा स्मूथ मोशन करते हुए आपको दिखने वाला है। अगेन क्या करना है, ये यहां ले लिया और वही जो आपने शेर के साथ किया था, आपको यहां कंट्रोल से एक वेट ब्लॉक लगा देना है एंड रिपीट करा दो, 10 बारी रिपीट करा दो। देखो क्लियर, बहुत सिंपल एंड इफेक्टिव हो गया एनिमेशन, है ना। अब बात यह है, देखिए लाइन का तो आपने स्टार्ट पॉइंट दी, देखिए लाइन यहां से स्टार्ट करेगा, उसी तरीके से बेयर का भी स्टार्ट पॉइंट देना है, है ना। मैंने इसको स्टॉप किया, पहले मैं पकड़ के बेयर को यहां ले आया जहां से मेरे को स्टार्ट कराना है। उसके बाद में क्या, मोशन में बेटा, मोशन में मेरे को जाना है फिर से गो टू ब्लॉक में और ये यहां लगा देना है, है ना। या तो आप यहां टाइप करके लिखो, या तो आपको जहां ले जाना है पहले वहां उस कैरेक्टर को ले जाओ, छोड़ो, अपने आप को वैल्यू यहां आ जाएगी। अब देखना मैं इसको यहां लेके गया, 14 और 19 आ गया, ठीक है, यहां लेके गया तो ये वाले कोऑर्डिनेट्स आ गए और मैंने बस ड्रैग करके उसको वहां लगा दिया, सिंपल एज that, okay. ये सारी चीजें हो गई, क्लियर।
देखो अभी चल रहा है, है ना। अब पहले तो मैं चेक करूंगा इस सिस्टम में साउंड आ रही है कि नहीं। Let's go to the sound and okay, अभी माइक्रोफोन में उसमें साउंड आ रही है, इसी में ये दिक्कत है। इसके ऑडियो में तो आप साउंड भी यूज कर सकते हो। सो बेसिकली आपने क्या किया, देखिए जब हम एनिमेशन की बात करते हैं ना स्क्रैच में, तो स्क्रैच में एनिमेशन बहुत ज़्यादा स्मूथ आपको दिखेगा नहीं। उसका प्राइमरी रीज़न ये है, स्क्रैच एक बेसिक गेम इंजन है। जब हम गेम इंजन की बात करते हैं दोस्तों, तो गेम इंजन एक ऐसा सॉफ्टवेयर होता है जो एक्चुअली में आपको गेम बनाने देता है, है ना। अभी कैसे होता है, एक अगर आप गेम को देखें, गेम के बहुत सारे पर्सपेक्टिव होते हैं। एक तो हो गया उसका coding फेज कि गेम काम कैसे करेगा, एक हो गया उसका डिजाइनिंग फेज कि गेम दिखेगा कैसे, उसके सराउंडिंग में कैरेक्टर्स कैसे होंगे, उसके आसपास के एनवायरनमेंट कैसा होगा, तो आप भी कर सकते हैं। एंड स्क्रैच की मदद से आप बहुत बेसिक लेवल के गेम बना सकते हैं। किस टाइप के गेम्स बना सकते हैं वो भी देख लेते हैं। आप बना सकते हैं प्लेटफॉर्मा गेम, है ना, 2D games बना सकते हैं आप, या 3D game का इल्यूशन बना सकते हैं। 3D game बनता नहीं है, है ना। तो आज क्लास 1 थी स्क्रैच की, हमने देखा बेसिक क्या है कि आपके एनिमेशन कैसे बनाए गए। क्लियर? अब ये चीज हो गया। अब इसमें एक चीज और है, मैं एक और कैरेक्टर लेता हूं, मैं लेता हूं, देखो मैं एक चीज दिखाता हूं जिससे आपको थोड़ा स्प्राइट की एडिटिंग भी पता लगेगी। यहाँ पे मैंने फिर से सर्च किया, मैं गया एनिमल्स में और मैं नीचे जाता हूँ, नीचे एक हॉर्नबिल करके कैरेक्टर होता है, हॉर्नबिल, सॉरी टूकैन है ये, है ना। टूकैन का पहले मैं साइज कम कर दूं, 20 कर देता हूँ, 32, ठीक है, ओके। अब यहाँ पे मैंने इसे रख दिया, तो यहाँ से कहीं अब देखोगे ये अभी बर्ड फ्लाइट पोजीशन में नहीं है। मैं गया कॉस्ट्यूम्स में टूकैन की, तो मैंने कॉस्ट्यूम देखा, कॉस्ट्यूम बी और कॉस्ट्यूम सी, है ना, कॉस्ट्यूम बी और सी। अब इन्हें मैं चेंज करूं तो लग रहा है उड़ रहे हैं, लेकिन दिक्कत यह है कॉस्ट्यूम बी के लेग्स आ रहे हैं। इस पर मैंने क्लिक किया, लेग्स पे डिलीट कर दिया, लेग्स पे क्लिक किया, डिलीट कर दिया, है ना। और यहां से टुकान ए का कॉस्ट्यूम भी मैंने उड़ा दिया, तो मेरे पास दो कॉस्ट्यूम है। क्लियर? इन्हें अगर मैं लगातार चेंज करूं तो उड़ने का इल्यूजन जैसे मिल जाएगा। क्या किया, इवेंट पे आया, when flag is clicked, okay.
Then आपको क्या करना है, कंट्रोल से वेट, लुक से नेक्स्ट कॉस्ट्यूम, अगेन कंट्रोल से वेट। यहां पे आप कर दो 0.3 0.3, है ना, इसे डाल दो आप फॉर एवर में। अब देखना इसका फ्लाइंग फ्लैपिंग एनिमेशन यहाँ पे बन रहा है, इस पे थोड़ा ध्यान देना दोस्तों, वो आपको डार्क में दिख नहीं रहा होगा, मैं हाईलाइट करता हूँ 1 सेकेंड। हाँ, ये एरिया में देखना टुकैन का एक फ्लाइंग एनिमेशन ऐसे ऐसे विंग्स फ्लैप करता हुआ दिख रहा है। अब दूसरा क्या चीज चाहिए मेरे को, let's make this toucan move forward, simple as that. Okay, तो इसके लिए मेरे को क्या करना है, अब देखो या तो मैं मूव 10 स्टेप्स करूं, लेकिन वो उतना ज्यादा अच्छा नहीं दिखता है ना। तो पहले मैं क्या करता हूं, मैं दो चीज करूंगा। पहले तो टुकैन हमेशा मेरा प्रोजेक्ट स्टार्ट हो इस कोने से उड़े, इसके लिए मैं क्या करूंगा, गो टू पॉइंट एक लगाऊंगा। गो टू मैंने लगा दिया, तो जैसे ही चालू होगा पहले आप इनिशियल पॉइंट पाएंगे, फिर आप अपने पंख फड़फड़ाना चालू करेंगे। उसके बाद आपको क्या करना है, इवेंट्स में आना है यहाँ पे, है ना, when flag is click take और ले लेना है। अब मोशन पे जाके ग्लाइड वाला ऑप्शन लेना, देखो ग्लाइड 1 सेकेंड, कहाँ पे ग्लाइड करना है, टुकैन को पहले यहाँ से बंद करो, उड़ा के यहाँ पे ले जाना है। जैसे मैं यहाँ पे रखूंगा एक्स और वाई की वैल्यू वो हो जाएंगी जो मेरे को एक्चुअली चाहिए होंगी। तो मैंने ग्लाइड ब्लॉक को यहाँ से घसीटा यहाँ पे लगा दिया। अब कितने सेकंड तक उड़े, सपोज 5 सेकंड में ये चीज वहां पहुंचे। अब देखना, आप देखो कितना प्यारा लग रहा है एनिमेशन, है ना। तो glide will actually work much more efficient in the comparison to the move steps. Clear? ये तो बहुत ही बेसिक एनिमेशन हमने स्क्रैच की मदद से बनाया। अब हम सर बनाने क्या वाले हैं, स्क्रैच का इंट्रोडक्शन हो गया है पूरा। अब हम डिस्कस करेंगे what kind of project we are going to make, है ना। ओके, पहला मैं लिख रहा हूं प्रिंसिपल्स। बेसिक एनिमेशन तो आज हमने देख लिया और उसके साथ स्क्रैच का इंट्रोडक्शन भी कर लिया। ओके, अब इस इंट्रोडक्शन में बेसिकली हमने किस तरीके के ब्लॉक्स देखे, मैं उनको भी लिखता जाता हूं। इवेंट्स, कंट्रोल, मोशन, क्लियर, और लुक्स। 1 सेकेंड, तो इवेंट्स, मोशन, कंट्रोल, लुक्स, इन्हीं सब की यूज की मदद से आपने एक एनिमेशन बनाया। और इस एनिमेशन को बनाने में आपके कौन कौन सी चीजें दिखी, देखो, है ना। पहला आपको देखा है गो टू पॉइंट कैसे सेट करना है, फिर आपने देखा कि कॉस्ट्यूम्स को चेंज करके वॉकिंग एनिमेशन कैसे बनाना, तो कॉस्ट्यूम चेंज, क्लियर। उसके बाद आपने क्या देखा, आपने देखा सिंपल मोशन कैसे कराना है, सिंपल मोशन, सिंपल मोशन, है ना। ये सारी चीजें आपने यहां देखी। अब आप आने वाली क्लास में क्या देखोगे बेटा, आने वाली क्लास में हम लोग देखने वाले हैं, यहां लिख देता हूं सेशन 1 स्क्रैच, जो कि इंट्रोडक्शन था इस प्लेटफॉर्म का। ओके, सेशन 2 में हम लोग देखेंगे game making. Clear? Game making हम बहुत बेसिक से चालू करेंगे। हम एक पॉन्ग गेम बनाएंगे, पॉन्ग गेम नहीं बनाएंगे, कलेक्ट the egg बनाएंगे, जहां पे एग्स आसमान से गिर रहे होंगे एंड आपको कलेक्ट करना होगा, कलेक्ट the egg, है ना। एंड इसी लेक्चर में हम लोग देखेंगे concept of variables, concept of variables, and then what we will see, the conditional statements as well, concept of conditional statement, है ना। अभी जो गेम बनाएंगे कलेक्ट the egg, आपको लगेगा बहुत सिंपल है, but what we will do, we will actually try to create this. Okay, एक बार तो हम बनाएंगे इसे basic left and right arrow की मदद से, है ना, जिसमें हम एरो को कंट्रोल करके जो बास्केट होगी उसे मूव कराएंगे। ये तो पहले केस में होगा। सेकंड केस में हम सिनेरियो लेंगे, we will make it using motion sensing, है ना, मोशन सेंसिंग का यूज करेंगे and we will play with the help of motion gaming करने की कोशिश करेंगे। क्लियर? तो यहाँ पे ये दोनों चीज हमारे नेक्स्ट कॉन्सेप्ट की नींव रखेगी। क्लियर? जब ये कवर हो जाएगा, बहुत बेसिक गेम डेवलपमेंट हमको आ जाएगा, तब हम यूज करेंगे तीसरे लेक्चर में हम लोग एडवांस गेम मैकेनिक्स को देखेंगे, Okay, and sound design कैसे बनाया जाता है गेम्स का, उस पर भी ध्यान देंगे। क्लियर? अब इस एडवांस गेम्स मैकेनिक्स में हम लोग बनाएंगे स्नेक का गेम, जिसमें एक स्नेक एक बाइट को, या आप कह सकते हो अपने फूड को कैच करने की कोशिश करता है, उसकी लेंथ लंबी होती चली जाती है। तो इसमें क्लोनिंग के प्रिंसिपल आ जाएंगे, ब्रॉडकास्टिंग के प्रिंसिपल आ जाएंगे, मतलब स्क्रैच के एज अ गेम इंजन जो कि बेसिक बेसिक आपके मैकेनिज्म्स है, आप वो सीखते चले जाएंगे। ये तीसरे लेक्चर में हो जाएगा। चौथे में हम देखेंगे concept of multi level game, जो मल्टी लेवल के गेम्स बनते हैं ना, जिसमें मल्टीपल लेवल्स होते हैं, वो कैसे बनाए जाते हैं, है ना। एंड हाँ, multi level games and lives, lives का जो कॉन्सेप्ट होता है उसको भी देखेंगे। क्लियर? स्नेक गेम बनाएंगे इसमें थर्ड में, और फोर्थ वाले में हम लोग पहले इसको देखेंगे और एक वर्चुअल पेट बनाने की कोशिश करेंगे। Simple as that. Okay, अब आपको बाय the fourth lecture इतना ज्यादा एफिशिएंट हो जाना है स्क्रैच को यूज करने में that you can actually start doing your projects. आपका जो भी दिमाग में चीज आया, okay let's make this animation, we will try. The thing is, when you learn Scratch, you have to actually explore this thing. Okay, multiple times you have to explore, sometimes by creating a little bit of animation, sometimes by creating a little bit of games. Now, when we talk about animation, what you can do, you can actually go to the chat GPT, okay, and you can ask for a small story, and then you can start animating that small story. So the first step, okay, by this you will actually look into the concept of costumes कैसे change होती है, कितना weight लगाना है, next costume कैसे लिखना है, बहुत सारे ब्लॉक्स के बारे में आपको जानकारी होगी, है ना। तो इससे आपका क्या मिलेगा, little bit of game development by using Scratch. That is our aim in this module and we will make it. So दोस्तों, बहुत ही ज्यादा मजा आने वाला है इस सेशन में, जो कि हमने ये सीखा। आने वाले सेशंस में तो और भी ज्यादा मजा आएगा आपको, और भी ज्यादा। जब स्क्रैच खत्म होगा तो थंकेबल आ जाएगा, वहां गेम्स की जगह हम लोग एप्लीकेशंस बनाएंगे, है ना, टॉकिंग टॉम बनाने की कोशिश करेंगे, बहुत सारी एप्लीकेशंस बनाएंगे, है ना। तो जुड़े रहिए मेरे साथ इस AI Ninja के सफर में। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए thank you.